नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी चैनल आपका रंगमंच पर आज इस वीडियो में हम आपको वर्ड रेट क्रोस्डे के बारे में बताने वाले हैं जो आठ माई को हर वर्ष मनाया जाता है यह क्या है, यह क्यों मनाया जाता है, यह दुनिया भर में इतना महत्पूर क्यों है, यह सभी जानकारिया हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, तो वीडियो पर अंतक बने रहें दोस्तों दुनिया भर में हर साल आठ माई को वर्ड रेड क्रोस डे मनाया जाता है 1920 में भारती रेड क्रोस सोसाइटी के स्थाप भारती रेड क्रोस सोसाइटी अधिनियम के तहत की गई उसकी नौव अश्वाद रेड क्रॉस सोसाइटी की गतिविदियों को ध्यान में रखते हुए अंतर राश्टे रेड क्रॉस सोसाइटी के आंदोलन ने इसे अपनी मान्यता दी इसके संथापक है हैं हैंडी डूनेंट जिनके जन्म दिवस पर यह दिन मनाया जाता है हैंडी डूनेंट के प्रयासों से 1864 में जेनेवा समझोता के जरिये अंतर राश्टे रेड क्रॉस मोमेंट के स्थापना की गई हैंडी डूनेंट को पहला नोवल शांदी परसका भी प्रदान किया गया था अब हम बताएंगे कि यह दिवस इतना मैतपूर क्यों हैं रेड क्रॉस एक स्वैम से भी संस्था है और देश के किसी भी भाग में प्राकरतिक और मानविये आपदा से बीडित लोगों को राहत पहुँचाने में बहुत ही मैतपूर कारे कर रहे हैं इस तरह की संस्थाओं में जो स्वैम सेवक होते हैं उनकी लोगों से प्रेड़ना लेनी की आविश्यक्ता है रेड क्रॉस सोसाइटी का कार्या युद्ध के दोरान खायल लोगों सैनिकों युद्ध करने वालों युद्ध बंदियों को सुरक्षित स्थान पर पहुँचाना उचित उप्चार क की सुवधाएं उपलब्द कराना इतना ही नहीं अब उनकी दायत्र का दायरा और रधिक बढ़ गया है पिछली सालों के दोरान आई प्राकरतिक आपदाएं भयंकर बाड और सुनामी लहरों के तंडव और कैटरीना तूफान के दोरान और उसके बाद अंतरराश्ट्रे रेड ग्रॉस ने जो भूमी का निवाई उससे इसका बाद निवाई रेट करोस ने जो भूमी का निवाई उससे इसका पूंप पाता है